Good morning everyone. तो लक्ष्य का टिफिन हो चुका है तैयार और आज बनाए हैं नमकीन चावल, पराठे और रोटी वोटी कुछ नहीं बनाया। ये है उसकी बोतल और सारा काम ऑलरेडी हो चुका है ज़्यादातर। तो ये चावल हम ब्रेकफास्ट में खाएंगे। ये ज़्यादा उबल गए थे तो मैंने साइड में रख दिए हैं। और ये इससे चाय बनेगी दूध से। और ये है चने और मूंगफली के दाने जो भिगोए थे। बर्तन थोड़े से बाकी उनको मैं साफ कर लेती हूँ। लक्ष्य हो गया एकदम रेडी, आप लोग देख सकते हो। और आज थोड़ी सी सर्दी है तो जो उसकी स्कूल वाली जैकेट है ना वो बहुत मोटी है, तो उसमें ज्यादा गर्मी लगती, इस वजह से फिर मैंने ये वाली जैकेट बना दी है, क्योंकि अभी स्कूल में ज्यादा ऐसा कुछ कोई बोल नहीं रहा है कि ये मत पहन के आओ वो मत पहन के आओ, बोल रहे हैं।
नहीं बोल रहे हो, मैं तो सारा कह रहा हूँ।
अच्छा चलो तो शूज पहन लो और मैं टिफिन लगा देती हूँ, पैक कर देती हूँ, शूज पहन लो। तो लक चला गया स्कूल, मैं बना रही थी चाय, साथ में ही मैंने किचन की सफाई करी थी और ये सारी चीजें मैंने सेट कर दी हैं। और आपको बता दूं, मैं जैसे ही आज चीनी खत्म हो गई थी तो मैं डब्बे में चीनी भर रही थी, तो मैं स्टोर रूम में रखने गई थी, तब तक ये निकल गई। अब इतना मूड ऑफ हो गया मेरा, ज्यादा नहीं निकली बट निकल गई है। चलो फिर से साफ करना पड़ेगा ये मुझे। तो लगे हाथ, अभी मेरी चाय बन रही थी तो मैंने मशीन भी लगा दी है, फाइनली चाय बन चुकी है। तो मैंने बंद कर दी थी क्योंकि फिर अनिल नहीं आए थे, हम दोनों साथ में पीते हैं। तो अभी वो लेके आए हुए रिलायंस फ्रेश से ब्रेड, ब्रेड खत्म हो गई थी, चावल बने हैं, मैं दही के साथ खाती हूँ। तो अभी तो मैं चाय पीऊंगी दो तीन घंटे बाद, जब मैं ब्रेकफास्ट करूंगी दो घंटे बाद, तो उसके साथ मैं रायता बना के खाऊंगी। बॉर्नवीटा भी खत्म हो गया था, बॉर्नवीटा लेके आए। और ये बता के नहीं जाते हमारे घर में सर्फ, मतलब आज मैं कपड़े वॉश करूंगी उसके लिए तो हो जाएगी, बट उसके लिए सर्फ खत्म हो गई है। दो चार चीजें और हैं, उस दिन राशन का सामान लेके आए थे ना, इतना सामान भूल के आए थे बहुत ज्यादा। और ये है कॉफी, कॉफी अभी मेरे लिए तो अलाउ है नहीं, डॉक्टर ने मना कर दिया है। प्रेग्नेंट जब आप होते हो, मतलब कोई भी प्रेग्नेंट होता है तो उसके बाद कॉफी नहीं पीते हैं। तो मैंने अनिल से बोला कॉफी चाहिए, तो बोला कॉफी की तो मना किया है, मैंने मैं तो पीऊंगी पीऊंगी, मतलब ऐसे मजाक कर रही थी। तो बोल रहे थे कि मैंने बोला किसी और के लिए चाहिए, किसी और चीज के लिए, तो ये दो रुपए वाली कॉफी लेके आए हैं। तो चलो आ, इतना अच्छा लगता है जैसे सुबह जल्दी काम फ्री हो जाता है। आज मैं थोड़ा बेटर फील कर रही हूँ, अभी मैंने कुछ भी नहीं खाया, तो पहले मैं खा लेती हूँ क्योंकि नहीं खाती तो अजीब सा फील होने लगता है मुझे, वॉमिटिंग जैसा, इस वजह से। तो फिर मुझे उसके बाद ब्रेकफास्ट के बाद वाली दवाई लेनी है। पहले मैं चाय और दो ब्रेड खा लेती हूँ। और इस वाले रूम का झाड़ू लग गया, उस वाले रूम का बाकी है, तो उस वाले रूम का मैं बाद में लगाऊंगी। पहले अभी रेलिंग भी साफ करनी है, तो रेलिंग साफ करने में हो सकता है अनिल मेरी हेल्प करवाए। अभी तो अनिल अपना फ़ोन चला रहे हैं तो वो मेरी हेल्प करवाए हो सकता है। तो चलो मैं चाय अनिल के लिए निकाल लेती हूँ, अपने लिए निकालती हूँ। मिलती हूँ आपसे कुछ समय बाद। तो अभी हो रहा है मॉर्निंग का समय, अनिल आ गए हैं, हमने ब्रेकफास्ट वगैरह कर लिया है। और पानी में मैं ज़्यादा नहीं जाती हूँ, फिसलने का डर रहता है, तो ये पीछे वाली रेलिंग साफ कर रहे हैं क्योंकि कपड़े डालूंगी ना, मैंने मशीन लगा दी है तो उस पर कपड़े तो डालूंगी मैं। कितनी गंदी हो रखी है, बहुत ज़्यादा गंदी, क्योंकि यहाँ पर कबूतर आते हैं और पोटी करके जाते हैं। पहले ये कर देंगे, वाइपर तो मैं ही लगाऊंगी, जो बड़ा बड़ा पानी है उसको ये निकाल देंगे क्योंकि फिसलने का डर रहता है ना, इस वजह से मैं ये चांस नहीं लेना चाहती। और जानो ये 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 मुड़ गई, ये मुड़ गई, मुड़ गई। चलो मैं आपकी ये रेलिंग तो मैं करूंगी ना साफ। हाँ बहुत गंदी हो रखी है, ऐसे कपड़े गंदे हो जाते हैं, ये बहुत धूल हो जाती है यहाँ पर। वैसे भी कल से बहुत ज्यादा मौसम खराब है, अजीब सा सर्दी जैसा फील हो रहा है फिर से। देखो ये ये क्या है, कबूतर ही तो है ये, ऐसे इतने आते हैं इधर बहुत ज्यादा पीछे वाली रेलिंग पे। तो कल रात में आया था बहुत तेज तूफान, ठंडी हवाएं चल रही हैं, पीछे की रेलिंग साफ हो चुकी है। तो अभी ये आगे की देख सकते हो कितनी धूल मिट्टी है। ये तो ब्लू कलर का ना ये कलर है, ये धूल मिट्टी नहीं है क्योंकि अनिल ने कलर किया था ना, पेंट किया था, याद होगा आपको, तो वही है ये। तो चलो यहाँ साफ वो कर दूँ इसको, उसके बाद पीछे दिखाती हूँ। इतना काम तो मेरा डेली का है, बट अभी अनिल हेल्प करवा देते हैं ना मेरी तबीयत की वजह से। तो आप लोग देख सकते हो ये पीछे की रेलिंग हो चुकी है साफ एकदम, यहाँ तक साफ करी हमने, एकदम साफ हो चुकी है क्योंकि आज कपड़े वॉश किए हैं ना तो कपड़े डलेंगे यहाँ पे, इसलिए। और बिना नहाए मैंने कर लिए हैं कपड़े चेंज। आप लोग सोच रहे होंगे ये क्या है, तो मैं अभी हेयर कलर करने जा रही हूँ अपने बालों पर। तो अभी मैंने ग्लव्स पहन लिए हैं, ये कलर है, पुराने ग्लव्स है, मैंने रख देती हूँ इनको वॉश करने के बाद, जब तक फटते नहीं है। ऐसे डेली ग्लव्स कहाँ से आएंगे, तो इस वजह से डेली तो मतलब मैं नहीं लगाती, थोड़े थोड़े से सफ़ेद हो चुके हैं, आप लोग देख सकते हो। ये बुड्ढी हो गई मैं, बुड्ढी। चलो कर लेती हूँ। रेलिंग साफ दोनों हो चुकी हैं और कपड़ों में से पहले मैं सर्फ निकाल देती हूँ, जो सर्फ का पानी होता है ना उसमें मैं पैरदान निकालती हूँ इस वजह से। और सुबह का काम सच में बहुत हो जाता है, बट अभी तो मैं आराम आराम से करती हूँ, वरना इस टाइम तक तो मैं फ्री हो जाती थी। लक्ष्य स्कूल जाता था उस टाइम पे। ओ my God कितने अजीब सी लग रही हूँ मैं, छी छी। चलो कर लेती हूँ पहले। तो फाइनली मैं नहा के आ चुकी हूँ। आज मैंने हेयर वॉश करे थे क्योंकि आज मैंने किया था कलर अपने हेयर में। और अनिल गए हुए हैं लक्ष्य को लेने के लिए स्कूल, और अभी कपड़े वॉश हो रहे हैं। आप लोग सोच रहे होंगे सुबह से कपड़े वॉश हो रहे हैं, तो क्या हुआ था अभी तक वॉश हो जाते, बट लाइट चली गई थी इस वजह से फिर वो लेट हो गए। फिर मैं भी बैठी रही, मैंने भी हेयर कलर किया था तो मुझे भी टाइम देना था। ब्रेकफास्ट हो चुका है, सब्जी बन चुकी है, बस रोटियां बनाना बाकी है। मैं रोटी अभी नहीं खाऊंगी क्योंकि मैं ब्रेकफास्ट पेट भर के कर लेती हूँ तो मैं रोटी नहीं खाती हूँ। फिर पता नहीं क्यों मेरा ऐसा लगता है पेट फट रहा है और फिर वॉमिटिंग जैसी फीलिंग आने लगती है। इस वजह से डॉक्टर ने भी बोला है कि कम कम खाओ, मतलब थोड़ा थोड़ा करके खाओ। ज़रूरी नहीं है कि आपने ब्रेकफास्ट किया तो लंच भी आप टाइम पे करो, ऐसा नहीं है। जब आपको भूख लगे तब आप खाते जाओ खाते जाओ, वरना नहीं। और आज हमारे यहाँ टमाटर लग रहे थे ना, पांच टमाटर छोटे छोटे से थे, वो अनिल ने आज तोड़ दिए हैं और अभी अच्छा लग रहा है। रेलिंग दोनों साफ हो चुकी है। पीछे वाली रेलिंग पर मैंने कपड़े डाले थे क्योंकि आगे वाली रेलिंग पर कपड़े डालते हैं ना तो बहुत धूल मिट्टी आती है, रोड पर वाहन चलते हैं ना, इस वजह से। और हेयर मेरे ड्राई हो जाएंगे, उसके बाद मैं कंघी कर लूँगी और इसमें हेयर ऑयलिंग नहीं करूँगी। हेयर ऑयलिंग तो मैं जब हेयर वॉश करती हूँ ना तब करती हूँ। तो चलो, और आज मैंने बहुत टाइम बाद ये वाली टॉप वियर की है। ये आपने देखा होगा पिछली साल मैं लेके आई थी इसको, सेल से लेके आई थी, और ये मुझे बहुत लूज थी उस टाइम पे पेट में, तो अभी अच्छी एकदम फिटिंग से आई है, अब एकदम एकदम फिटिंग से आ रही है। तो अभी बहुत सारे कपड़े हैं जो मेरे बहुत लूज थे तो अभी मेरे काम में आ जाएंगे। लेकिन जो मेरे जो फिटिंग के कपड़े थे ना उनका मुझे बहुत Tension हो रहा है, सच बताऊं तो बहुत Tension हो रहा है यार। मैंने एक मतलब जो मैंने शर्ट सिलवाई थी ना अपने लिए, मटेरियल लेके सिलवाई थी मैंने, वो शर्ट तो मैंने पहनी ही नहीं है। मतलब एक दो शर्ट पहनी है, वो भी एक दो बार पहनी है। अब मुझे इतना Tension हो रहा है उनका। अनिल बोल रहे हैं उनको बैग में रख दो, जब बेबी हो जाए उसके बाद तुम पतली हो जाओ उसके बाद पहन लेना। पतला होना तो मेरे हाथ में, मुझे पता है मुझे कैसे होना है, तो मैं हो जाऊंगी, वो इतना मुझे पता है कि मैं मोटी तो नहीं रहने वाली हूँ, वो मेरे हाथ में। मेरा मन होता है तो मैं मोटी हो जाती हूँ, मेरा मन होता है तो पतली हो जाती हूँ, इस वजह से। आ, अच्छा लग रहा है। अभी मैं पानी चला के आई हूँ मशीन में, थोड़े से कपड़े बाकी है और ज़्यादा कपड़े बाकी नहीं। मैं सोच रही हूँ आज ही रजाई कवर वॉश कर दूँ, बट आज रात में जो सर्दी पड़ी है ना, मतलब जो ठंडी ठंडी हवा चली है, तो उसकी वजह से मुझे लग रहा है मैं नेक्स्ट वीक रजाई के कवर और कंबल वॉश करके इसके बाद रखूँ। मतलब वॉश करके ही रखते हैं और वो जब निकालते हैं ना तब भी वॉश करने पड़ते हैं, क्योंकि बेड में रखने से थोड़ी स्मेल जैसी आने लगती है ना जब आप उनको यूज करते हो, तो इस वजह से। चलो उनका आने का वेट है। और हाँ, सुबह से मैं सोच रही थी सो जाऊँ सो जाऊँ। जब मैंने हेयर कलर किया था ना तब मुझे ऐसी नींद आ रही थी, क्योंकि लाइट भी चली गई थी, सारा काम भी हो गया था, तो मैं हेयर कलर की वजह से बैठी थी, नहा नहीं पा रही थी, तो मुझे ऐसी नींद आ रही थी, ऐसी नींद आ रही थी। तो मैं अनिल से बोल रही थी कि मुझे नींद आ रही है, बट कैसे सोऊं, न्यूज़पेपर लगा के सो सकती थी, बट फिर अनकंफर्टेबल फील होता है ना, इस वजह से। चलो आने दो उनको, ये तो घर के काम है, घर गृहस्थी के चलते ही रहेंगे। और ये वाले फुल स्लीव्स के कपड़े इस टाइम पे अच्छे काम आते हैं, क्योंकि अभी क्या है, ज़्यादा गर्मियाँ भी नहीं है और ज़्यादा सर्दियाँ भी नहीं। घर में थोड़ी सी सर्दी लगती है, अगर आप बाहर निकल के जाओ ना तो इतनी नहीं है, मुझे नहीं लग रहा स्वेटर की ज़रूरत है बाहर निकल के जाओ तो। तो मैंने ब्रेकफास्ट तो कर ही लिया है, तो मैं सोच रही हूँ कि वो लंच का ही हो गया है। तो मैंने सुबह चाय ब्रेड के बाद मैंने जो ब्रेकफास्ट के बाद जो टैबलेट लेते हैं वो ले ली। उसके बाद अभी ये समझो कि मेरा तो हो गया लंच, तो मैं अपनी टैबलेट ले लेती हूँ, सच बताऊँ तो।
वरना काफ़ी लेट हो जाऊंगी। अब की वाली टैबलेट ना ज़्यादा बड़ी नहीं है, रात वाली टैबलेट है ना जो डिनर के बाद खाते हैं वो बहुत बड़ी है। अब की बारी इतनी छोटी छोटी टैबलेट है। और पता नहीं टैबलेट में ऐसा क्या होता है, मेरी समझ में नहीं आता। ऐसा कहने के लिए बात है ना कि टैबलेट से सही हो जाते हैं, हाँ, बट किसी किसी दिन मेरी ऐसी फीलिंग हो जाती है कि वॉमिटिंग वॉमिटिंग करके पागल हो जाती हूँ मैं। आ, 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 मैं पानी हमेशा यहाँ रखती हूँ। ये मेरा पू भी गंदा हो चुका है, इसको भी मैं वॉश करूँगी एक दिन। हम्म टैबलेट खाने के बाद अजीब अजीब सी स्मेल आती है मुंह में से, जैसे टैबलेट टैबलेट की डकार जैसी अजीब सी। चलो पानी बंद कर देते हैं मशीन का। अनिल मुझसे बोलते हैं कि तुम टहलती नहीं हो। अब आप लोग बताओ यार, सही बात है यार, वो सही बोलते हैं, बट आप लोग बताओ कि मैं पूरे घर में काम करते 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 इतना इतने चक्कर हो जाते हैं कि मैं थक जाती हूँ। बस फिर मुझे लेटने की पड़ती कि बस मैं पलंग पर लेट जाऊं। काम करते करते थक जाती है। ऐसा तो है नहीं कि काम नहीं करो तो, तो चलो ठीक है भाई, अब क्यों पड़े हो, फिर घूमना चाहिए आपको, टहलना चाहिए। तो अभी तो दस मिनट बाकी है लक्ष्य को आने में, तो ये कपड़े भी वॉश हो जाएंगे। तब तक मैं सोच रही हूँ रेलिंग पर चेयर डाल के थोड़ी सी धूप ले लूँ तो मेरे हेयर भी अच्छे से हो जाएंगे। और मेरी जो सेकंड वाली बाथरूम है ना, आ, उसमें ही मैंने मशीन लगा रखी है, तो इसको अनिल यूज करते हैं, लक्ष्य यूज करता है, क्योंकि इसमें इंग्लिश पॉट है, मैं यूज नहीं करती, मैं बहुत कम यूज करती हूँ। तो यहीं पे हमारी नहाते उस वाली बाथरूम में, तो मैं इस वाली बाथरूम में हमारी मशीन मैंने शिफ्ट कर दी है। चलो ओ ला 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 ला। कल मुझे बाथरूम में कॉकरोच मिला था एक, तो मुझे ऐसा लग रहा है ज़्यादा कॉकरोच ना हो जाए तो दवाइयाँ भी डालनी पड़ेंगी। ओ धूप में बैठ के मोबाइल नहीं चला सकते ना, मोबाइल की लाइट एकदम हाई कर लो उसके बाद भी प्रॉब्लम आने लगती है, दिखता ही नहीं कुछ। या तो फिर मैं ही अंधी हूँ, चश्मा लेके आती हूँ यार। हाँ मैं चश्मा जरूर लगाती हूँ, फ़ोन यूज करती हूँ, टीवी तो मैं देखती नहीं हूँ, टाइम ही नहीं मिलता टीवी के लिए तो सच बताऊँ। चलो बैठती हूँ यहाँ थोड़ा देर, वो लोग आते हैं सामने से ही आएंगे, सामने गेट है। और पता है मुझे लॉक में बंद कर गए, ताले में बंद कर गए, क्योंकि मैं नहा रही थी तो बोल रहे थे कि लक्ष्य के लिए, लक्ष्य को लेने के लिए जा रहा हूँ, क्योंकि कुछ मैडम से बात भी करनी है। वैसे पी टी एम तो है तीन दिन बाद है, बट फिर भी अर्जेंट में बात करनी है तो थोड़ा टाइम लग जाएगा वहाँ मैडम से बात करने में, रिसेप्शन पर पहले पूछना पड़ेगा, तो इस वजह से वो जल्दी चले गए, तो बाहर से लॉक लगा के चले गए, क्योंकि मैं अंदर थी तो यार कोई भी आ सकता है ना, इस वजह से डर लगता है मुझे, तो फिर मैं बेफिक्र हो जाती हूँ, लॉक लगा के जाते हैं तो इस वजह से। और कल लक्ष्य स्कूल से आया तो बोला मम्मा कहाँ चली गई, लॉक लगाए, तो अनिल बोल रहे थे मम्मा छोड़ के चली गई। <laughs> तो अंदर आते ही बोल रहे थे मम्मा मम्मा, मैंने बोला मैं ये रही कि क्यों आपने लॉक क्यों लगाया, मैंने बोला पागल मैं अंदर हूँ तो लॉक मैं कैसे लगा सकती हूँ, पापा ही लगाएंगे ना लॉक तो।
चलो चलो मैं थोड़ा सा फोन चलाती हूँ, आप लोगों के रिप्लाई करती हूँ कमेंट्स के।
तो लक्ष्य आ गया है स्कूल से और अनिल लक्ष्य को नीचे ही छोड़ के चले गए हैं हॉस्पिटल, क्योंकि हॉस्पिटल में है कोई एडमिट तो उनके यहाँ घूमने के लिए गए हैं। तो मुझे लगा कि थोड़ा समय लग सकता है, उनको एक घंटा भी लग सकता है। तो मैं यहाँ पर कपड़े स्पिनर में डाल रही हूँ। वैसे अभी आजकल मैं नहीं डालती हूँ क्योंकि मैडम ने ना ज़्यादा वेट उठाने के लिए मना किया है और जब कपड़ों में पानी भर जाता है तो बहुत ज़्यादा वज़न हो जाता है, इस वजह से। पर मैंने धीरे धीरे करके डाल दिए। और अभी आ गई हूँ मैं किचन में, क्योंकि लक्ष्य के लिए मैं गर्मा गर्म रोटियाँ बनाती हूँ अगर मैं अच्छा फील करती हूँ तो, वरना फिर मैं बना के रख देती हूँ। तो उतना ही आटा मैंने रख दिया था, तो अभी बना रही हूँ मैं रोटियाँ उसके लिए। और अभी ना आजकल मैं जब भी पहनने के लिए कपड़े निकालती हूँ तो मुझे इतना Tension हो जाता है उनको देखने के बाद कि ये कपड़े तो मैंने पहन ही नहीं पाए और छोटे हो जाएंगे। मतलब क्या ही बताऊँ यार, लड़कियों के फेवरेट कपड़े ही होते हैं और होता ही क्या है बेचारियों का।